बच्चों, आज हम ऐसे लेखक के व्यक्तित्व और कृतित्व पर चर्चा करेंगे जिसने हिंदी गद्य की विभिन्न विधाओं में कीर्तिमान स्थापित किया है। हिंदी गद्य के शिखर पुरुष हैं पद्मश्री कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर। श्री प्रभाकर जी का जन्म 29 मई सन 1906 को सहारनपुर के देवबंद नगर में हुआ था। इनका मूल नाम जो है विष्णु दयाल था। श्री कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर के पिता पंडित श्री राम आदत मिश्र अपने समय के विख्यात आचार्य थे और प्रभाकर जी की माता जी का नाम मिश्री देवी था। श्री प्रभाकर जी बचपन से ही विद्रोही स्वभाव के थे। इनकी राजनीति और सामाजिक कार्यों में गहरी दिलचस्पी थी, जिसके कारण कई बार इन्हें जेल भी जाना पड़ा। सन 1935 में महात्मा गांधी जी के सानिध्य में आए और स्वेच्छा से निर्धनता का व्रत ले लिया, गरीबी का व्रत ले लिया। परिणाम यह हुआ कि दूसरे दिन अपने दोनों पैतृक मकान दान कर दिए। पत्रकारिता में प्रभाकर जी की विशेष रुचि थी। विकास, ज्ञानोदय, नया जीवन जैसी उत्कृष्ट पत्रिकाओं का संपादन किया है। 9 मई सन उन्नीस सौ पंचानवे में आपका निधन हो गया। श्री प्रभाकर गांधीवादी विचारधारा से प्रभावित थे। हिंदी साहित्य जगत में शुक्लोत्तर युग के सर्वप्रतिष्ठित निबंधकार थे। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के उपरांत जो समय आता है तो उसे बच्चों शुक्लोत्तर युग कहते हैं। तो शुक्लोत्तर युग के प्रतिष्ठित निबंधकारों में प्रभाकर जी की गणना की जाती है। हिंदी के श्रेष्ठ रेखाचित्र, संस्मरण तथा ललित निबंधकार के रूप में जाने जाते हैं। जहाँ तक इनकी रचनाओं का प्रश्न है, इन्होंने ललित निबंध, रेखाचित्र, रिपोर्ताज, लघु कथा, संस्मरण आदि अनेक गद्य की विधाओं में कीर्तिमान स्थापित किया है श्री प्रभाकर जी ने। इनका ललित निबंध संग्रह है बाजे पयलिया के घुघरू।
और रेखा चित्र है नई पीढ़ी नए विचार, ज़िंदगी मुस्काई, माटी हो गई सोना। ये तीन इनके जो हैं रेखा चित्र हैं जो साहित्य जगत में बड़े आदर के साथ पढ़े जाते हैं। इन्होंने बहुत उच्च कोट के रिपोर्ताज भी लिखे हैं, जैसे क्षण बोले कण मुस्काए, क्षण बोले कण मुस्काए, महके आँगन चहके द्वार, ये दो रिपोर्ताज संकलन हैं इनके। और लघु कथा के क्षेत्र में भी बहुत अद्भुत लेखनी चली है प्रभाकर जी की। तो जैसे लघु कथा में आकाश के तारे, धरती के फूल और संस्मरण, संस्मरण के क्षेत्र में इन्होंने अद्भुत लेखनी चलाई है, जैसे दीप जले शंख बजे। अनेक संस्मरण संग्रह प्रभाकर जी के आ, हम लोगों को पढ़ने को मिले हैं, देखने को मिले हैं। हिंदी साहित्य जगत में इनकी सेवाओं से प्रभावित होकर भारत सरकार ने सन 1990 में पद्मश्री की उपाधि से अलंकृत किया। प्रभाकर जी उन थोड़े से साधकों में से हैं जिन्हें साहित्य और पत्रकारिता में एक साथ उच्च श्रेणी की सफलता मिली है। इन्होंने लघु कथा, ललित निबंध, संस्मरण और रिपोर्ताज को नए आयाम दिए। भावात्मकता व सरसता इनका प्रमुख गुण है। भाषा सामान्यतया तत्सम प्रधान शुद्ध खड़ी बोली है। इन्होंने उर्दू, अंग्रेजी आदि भाषाओं के साथ देशज शब्दों एवं मुहावरों का सार्थक प्रयोग किया है। यह खूबी बहुत कम लेखकों में दिखाई देती है। सरलता, मार्मिकता, चुटीलापन, व्यंग और भावों को व्यक्त करने की जो क्षमता है, इनकी भाषा की प्रमुख विशेषता है। प्रभाकर जी का गद्य अधिकांशतः भावात्मक है। अपने संस्मरणों, रेखाचित्रों आदि में प्रभाकर जी एक कवि के रूप में दिखाई देते हैं। और ललित निबंध इनके जो हैं, वैसे भी ललित निबंध आप पढ़िए तो आपको ऐसा लगेगा कि हम कोई कविता पढ़ रहे हैं। हिंदी साहित्य में प्रभाकर जी का विशिष्ट स्थान है, वे सदा अविस्मरणीय रहेंगे। बच्चों, आपके पाठ्यक्रम में श्री कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर जी का ललित निबंध एक था पेड़ और एक था ठूंठ निर्धारित है। इस निबंध में लेखक ने मनुष्य के स्वभाव की तुलना बांझ के हरे भरे पेड़ और ठूंठ से की है। ठूंठ को निर्जीव, जड़ता और विनाश का प्रतीक बताते हुए लेखक कहते हैं कि जीवन में जो व्यक्ति बिना सोचे समझे परंपरागत आदर्शों और सिद्धांतों पर अड़े रहते हैं, वास्तव में उनका जीवन निरर्थक होता है। बांझ का हरा भरा पेड़ जो हवा के झोंकों के साथ हिलता डुलता रहता है, पर उसकी जड़ उसे मजबूती से थामे रहती है। मनुष्य के विचार भी बांझ के पेड़ की तरह होते हैं, लचीले और परिस्थितियों के साथ समन्वय साधने वाले, परंतु हमारे निर्णयों में दृढ़ता हो, जीवंतता हो, विषम परिस्थितियों में भी जड़ों के समान डटे रहने की शक्ति होनी चाहिए। इस तरह इस पाठ के माध्यम से लेखक ने व्यक्ति के विचारों की दृढ़ता और लचीलापन तथा जीवन व्यवहार के सत्य को स्पष्ट किया है। यह है इस पाठ का केंद्रीय भाव। अब आइए <clears throat> इस पाठ को हम विस्तार से देखते हैं। वास्तव में बच्चों, इस निबंध में लेखक ने एक रमणीय पहाड़ी स्थल का जिक्र किया है। लेखक वहां एक मकान में ठहरता है और खिड़की से वह बांस के पेड़ को बड़े ध्यान से देखता है। फिर शुरू होता है उसके विचारों का सिलसिला। ये विचार एक एक कर प्रश्नों के रूप में सामने आते जाते हैं और वह उनका उत्तर ढूंढता चलता है। बांस के पेड़ को देखकर सबसे पहले लेखक को महसूस होता है कि जैसे उसका कोई दोस्त सामने आकर खड़ा हो गया है और उसके हाल चाल पूछ रहा है। जैसे ही हवा का तेज झोंका आता है, पेड़ झूमने लगता है। अब लेखक को पेड़ में और रस आने लगता है। तभी अचानक लेखक का ध्यान दूर निचाई पर दूसरे पेड़ की ओर जाता है, जो बिल्कुल सूख चुका है, मर चुका है, ठूंठ बन चुका है, उसमें अब जीवन शेष नहीं है। ठूंठ मानो पेड़ का कंकाल है।
जैसा कि एक न एक दिन हम सबको होना है। लेखक दोनों पेड़ों की तुलना करता है और पाता है कि तेज हवा के झोंके से हरा भरा पेड़ तो खूब झूमता है, पर ठूंठ जो है वैसे के वैसे पड़ा रहता है, खड़ा रहता है, उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। लेखक सोचता है कि न हिलना न झुकना तो वीरों की दृढ़ता की निशानी है, पर यह ठूंठ तो निर्जीव है, जिसमें जीवन ही नहीं, वह वीर और दृढ़ कैसा। इसी प्रकार के तर्कजाल में फंसते हुए लेखक सोचने लगता है कि हरे भरे पेड़ की तरह जिसमें जीवन है, उसे कठिन परिस्थितियां आने पर उनका सामना करना चाहिए। जब कभी कठिनाई आए तो डट कर उसका मुकाबला करना चाहिए, उनसे समझौता करते रहना चाहिए। पर यह तो कोई बात नहीं हुई कि कोई भी समस्या आई और तुरंत समझौता कर लिया। ये लेखक के विचार है। यहाँ लेखक रावण और हिरण्यकश्यप जैसे पौराणिक पात्रों का स्मरण करता है और उनके माध्यम से अपनी बात कह रहा है। साथ ही वर्तमान काल के हिटलर और स्टालिन का भी नाम लेखक जो है अपने निबंध में देता है। क्या आप बता सकते हैं कि रावण और हिरण्यकश्यप, हिटलर और स्टालिन के नाम लेखक ने यहाँ क्यों लिए हैं? जी हाँ, उनके जिद्दीपन के कारण। वे अड़ियल थे, उन्होंने सही बात मानने से, सही राह पर चलने से इनकार कर दिया था और इसका परिणाम उन्हें क्या भुगतना पड़ा, क्या आप बता सकते हैं? जी हाँ, उन्हें जीवन में हार माननी पड़ी। आगे लेखक ने व्यावहारिक अथवा दुनियादारी के चलन की चर्चा की है। विश्व की भाषा के बारे में उन्होंने आगे बताया है कि आप दूसरों को कुछ न कुछ दें और उनसे अपने काम की चीज़ें लें। लेखक ने जीवन जीने की पद्धति को कहा, कह, सुन, यानी यदि सलीके से जीवन व्यतीत करना है तो अपनी बात को दूसरों तक पहुंचाना होगा और दूसरों की बातों को ध्यानपूर्वक सुनना होगा। यदि विश्व की यात्रा पूर्ण करनी है तो मान मना के रास्ते पर चलना होगा। मतलब उनकी बात को मानो, मनवाओ और अपनी बात जो है आप सही तरीके से कहो, सहमत कर लो उनको, मना लो उनको।
अर्थात दूसरों की बात मान जाओ या फिर दूसरों को अपनी बात के लिए मना लो, सहमत कर लो। यदि तीनों का मिला जुला रूप आपके व्यवहार में उपस्थित है तो आप एक हिलते डुलते हरे भरे वृक्ष के समान जीवन में परिस्थितियों से, समस्याओं से समझौता कर सकते हैं। अन्यथा आप में और उस मरे हुए सूखे वृक्ष के ठूंठ में कोई अंतर नहीं है। ऐसे व्यक्ति जो निर्जीव दूसरे वृक्ष के समान कंकाल और रावण के समान जिद्दी होते हैं, तो न वे किसी को कुछ दे सकते हैं, न किसी से कुछ ले सकते हैं, न किसी से कुछ कहते हैं, न किसी से कुछ सुनते हैं, न किसी की मानते हैं, न किसी को मनवा सकते हैं। सिर्फ अपने निर्णय को स्वीकार करते हैं, अपनी चलाते हैं। ऐसे व्यक्ति जीवन जीते हुए भी, ऐसे व्यक्ति जीवन जीते हुए भी सूखे ठूंठ के समान होते हैं। ऐसे व्यक्तियों का सिर्फ एक ही इलाज होता है, कुल्हाड़ी और कुदाल। कुल्हाड़ी का कार्य है किसी भी अंश को काट कर फेंक देना, कुदाल का कार्य है उलट पलट देना, अर्थात जो सामने है उसे नकार देना। ऐसे व्यक्तियों को नकार दिया जाता है या फिर काट कर अलग कर दिया जाता है, अस्वीकार कर दिया जाता है। जो हिल नहीं सकते, झुक नहीं सकते, सामंजस्य नहीं बना सकते, परिस्थितियों से समझौता नहीं कर सकते, ऐसे अहंकारी का पृथ्वी पर क्या काम। तो बच्चों, समन्वय जीवन में बहुत उपयोगी है। विनम्रता, झुक जाना जीवन में बहुत आवश्यक है। अब लेखक का सोचना है, क्या हरे भरे पेड़ की तरह कोई भी हवा का झोंका आए, यानी छोटे या बड़े कष्ट आए और व्यक्ति हार मान ले? लेखक ये पूछता है कि जैसे हरे भरे पेड़ की तरह कोई हवा का झोंका आता है तो पेड़ तो झूम करके और परिस्थितियों से समझौता कर लेता है और वह उसका जीवन बच जाता है। इसी प्रकार जो मनुष्य है, अगर कोई संकट आते हैं छोटे या बड़े, तो व्यक्ति क्या हार मान ले? नहीं, यह तो ठीक नहीं। इस विचार के आते ही लेखक को एक धक्का सा लगता है। वह इस निष्कर्ष पर पहुंचता है कि परेशानियों से समझौता करो, वह भी एक सीमा तक।
अब देखिए, मैंने दो तरह की बात बताई। मैंने ये कहा कि परिस्थितियों से समझौता कर लो, लेकिन लेखक का कहना है कि समझौता एक सीमा तक ही करो, अर्थात जहाँ तक झुक सकते हो झुको, पर इतना भी न झुको कि टूट जाओ, तुम्हारे स्वाभिमान को कहीं ठेस न लगे। यद्यप डॉक्टर रामधारी सिंह दिनकर ने कुरुक्षेत्र में बहुत स्पष्ट बात कही है कि अहंकार है क्या, कि पूजनीय को पूज्य मानने में जो बाधा क्रम है, यही मनुष्य का अहंकार है, यही मनुष्य का भ्रम है। अब यहाँ प्रभाकर जी का कहना है कि जहाँ तक झुक सकते हो झुको, विनम्र बनो, अहंकारी मत बनो, पर इतना भी मत झुको कि टूट जाओ, परंतु उसके साथ अपने आदर्शों पर दृढ़ रहो। जो तुम्हारा आदर्श है, जो मानव मूल्य हैं, जो तुम्हारी आस्थाएँ हैं, उस पर दृढ़ रहो, अपने सिद्धांतों से मत हिलो। जैसे व्यक्ति का शरीर बदलता रहता है, पर आत्मा अमर होती है। गीता का ये संदेश है कि जिस तरह से हम पुराने कपड़ों का परित्याग करके नए वस्त्र धारण कर लेते हैं, उसी प्रकार से यह आत्मा पुराने शरीर का परित्याग कर और नए शरीर में प्रवेश कर जाती है। तो यहाँ पर प्रभाकर जी गीता के उस संदेश को भी समाविष्ट करके कहते हैं, ठीक उसी प्रकार जीवित व्यक्ति वही है जो परिस्थितियों को समझे और उसके अनुसार अपने को ढाल ले। कहा भी गया है, जैसी चले बयारी पीठ तब वैसी दीजे। जहाँ जितना झुकना चाहिए वहाँ उतना ही झुको, जहाँ पर अपने आदर्शों पर दृढ़ रहना चाहिए वहाँ दृढ़ रहो। सदैव समय का ध्यान रखते हुए समुचित स्थान पर विवेकपूर्ण निर्णय लो। हमेशा समुचित स्थान पर और विवेकपूर्ण निर्णय, इन बातों का जो ध्यान नहीं रखता वह अड़ियल कहलाता है। अड़ियल को बहुत अच्छे ढंग से प्रभाकर जी ने परिभाषित किया है। पेड़ का ठूंठ कहलाता है, निर्जीव जड़ कहलाता है, उसमें जीवन की दृढ़ता नहीं होती। हमारी यह जीवन दृढ़ता ही हमारी पहचान बनाती है, जो अपनी संस्कृति, अपनी परंपरा, अपनी विशेषता और सिद्धांतों पर दृढ़ बने रहकर स्थापित होती है। अब देखिए, यहाँ पर लेखक ने जीवन दृढ़ता को अपनी पहचान बताया है, जो अपनी संस्कृति, जो आपकी सांस्कृतिक विरासत है, जो अच्छी परंपराएँ हैं, उनकी जो विशेषताएँ हैं और जो आपके आदर्श हैं, सिद्धांत हैं, उस पर आप दृढ़ रहेंगे तो निश्चित रूप से आपकी पहचान मजबूत होगी। सत्य और आदर्शों पर चलना सिखाती है। जीवन में अपने सिद्धांतों पर डटे रहना और उचित समय पर झुकना ही जीवन है। आपने एक बात और ध्यान दिया होगा कि लेखक ने कितनी कुशलता के साथ जीवन के समन्वयवादी दृष्टिकोण जैसे गंभीर विषय को अपनी सीधी सादी भाषा में समझाया है। कठिन और बोझिल शब्दों का प्रयोग किए बिना ही वे सारी बातें कह गए हैं। और हाँ, लेखक विषय को बहुत ही सामान्य ढंग से शुरू करता है और एक एक दृश्य को देखकर प्रश्न उठता है मन में उसके, और उसका उत्तर भी वह देता जाता है, खोजता जाता है। परंतु कहीं कहीं पर उसे उचित उत्तर नहीं मिलता तो वह प्रश्न पर प्रति प्रश्न करता है, बार बार वो प्रश्न करता है। इस प्रकार कई बार लगातार प्रश्नों पर एक साथ चिंतन करते हुए ठोस परिणाम पर पहुंचता है। ये प्रभाकर जी की सबसे बड़ी खूबी है। उदाहरण के तौर पर आपने पाठ में पढ़ा होगा, एक जगह लेखक कहता है, न हिलता है न झुकता है वही वीर पुरुष है। जो न हिलता है, कितने भी संकट आए, कितनी भी कठिनाइयां आए, लेकिन वह अपने आदर्शों से हिले नहीं और झुके भी नहीं, वही वीर पुरुष है। उसी समय उसका ध्यान उस ठूंठ की ओर जाता है जो न हिलता है न झुकता है, परंतु वह तो वीर नहीं है, उसमें ज्ञान जान ही नहीं है, फिर वीर कैसा? इसी को प्रश्नोत्तरी शैली कहते हैं। आप यह तो समझ ही गए होंगे कि लेखक प्रश्न करता है और स्वयं ही उस प्रश्न का उत्तर देता है। बच्चों, यह पाठ जो है प्रश्नोत्तरी शैली के रूप में लिखा गया है। इसमें विचारों का सिलसिला चलता चला गया जो कि चिंतन से युक्त है। अतः चिंतन प्रधान शैली में लिखा गया यह ललित निबंध है। बच्चों, यह निबंध जो है आम बोलचाल की सरल भाषा में लिखा गया है, परंतु इसका विषय बहुत जटिल है, क्योंकि प्रभाकर जी सशक्त गद्य लेखक हैं और उन्होंने जो कुछ साहित्य दिया है वह जनमानस के लिए दिया है और सरल बोलचाल की भाषा में, जिससे लोग समझ सकें, लेकिन उसका विषय जरूर जटिल हो सकता है। इस ललित निबंध में लेखक ने सरल काव्यात्मक भाषा का प्रयोग किया है। जैसे पलंग पर लेटे लेटे यूं दिखता कि जैसे कुशल समाचार पूछने को आया कोई मेरा ही मित्र हो। कितनी सुंदर उपमा दिया है उन्होंने।
यह इतना बड़ा पेड़ हवा का तेज झोंका आते ही पूरा इस तरह हिल जाता है जैसे बीन की तान पर कोई सांप झूम रहा है। मान मना, ये इसमें देखिए अनुप्रासिक छटा। समझौता समन्वय, कुल्हाड़ी कुदाल, जीते जागते जीवन में रपटी रपटती अनुप्रास, इसमें अनुप्रासिक छटा है। भले ही वह इस ठूंठ की तरह निर्जीव हो या रावण की तरह जिद्दी, इसमें उपमा अलंकार का सर्वोत्कृष्ट दृश्य हमारे सामने आ जाता है। इसमें उपमा अलंकार दर्शनीय है। इस प्रकार प्रभाकर जी की भाषा में नई छटा देखने को मिलती है। लेखक ने नवीन शब्दावली का प्रयोग कर भाषा को अत्यधिक लालित्यपूर्ण और प्रभावी बना दिया है। नए शब्दों पर ध्यान दीजिए तो डिक्टेटरी अधिनायकता, आप जानते हैं कि रचनाकार ने यहाँ मुहावरे, लोकोक्तियों, सूक्तियों का प्रयोग कर अपनी भाषा को धारदार बनाया है। इसमें भाषा में निखार आता है। वह कम शब्दों का प्रयोग कर अपनी बात को प्रभावी ढंग से दूसरों तक पहुंचाने की कला में पारंगत है। लोकोक्तियों में प्रचलित भाषा का प्रयोग होने से निबंध में सहजता और मर्म स्पर्शता बढ़ गई है। लोकोक्तियों का रचनाकार ने स्थान स्थान पर सटीक प्रयोग किया है। विश्व की जीवन प्रणाली है कह सुन, विश्व की यात्रा का पथ है मान मना। न हिलना न झुकना जीवन की स्थिरता का, दृढ़ता का चिन्ह है। हिलना और झुकना ही जीवन का चिन्ह है। और जीवन की स्थिरता, दृढ़ता जीवन के नकली सत्य हैं। हम दृढ़ हों, जड़ नहीं। एक है जीवंत दृढ़ता और दूसरा है निर्जीव जड़ता। जीवन वह है जो समय पर अड़ भी सकता है और समय पर झुक भी सकता है। देह है नाशशील और आत्मा है शाश्वत। जैसे सूत्रों का भी प्रयोग आपने इस पाठ में किया है। बच्चों, लेखक ने इस पाठ में अपनी भाषा में प्रवाहमयता लाने के लिए एक और शैली भी अपनाई है, वह है उदाहरण शैली। आपने देखा विभिन्न उदाहरणों के माध्यम से अपनी बात वो कह रहे हैं। अपनी बात को कहते कहते प्राचीन भारतीय और विदेशी परंपरा, संस्कृति और इतिहास से जुड़े व्यक्तियों को उदाहरण स्वरूप प्रस्तुत करते चलते हैं। जैसे रावण है, स्टालिन है, हिटलर है, जैसे पात्रों का प्रयोग करके आप राम कथा से जुड़े रावण के चरित्र से भलीभांति परिचित हैं और वह यह भी जानते हैं कि अपने अड़ियल और जिद्दी व्यवहार के कारण ही राम रावण युद्ध हुआ।
जिससे अहंकारी रावण का अंत हो गया। यही इस पाठ का प्रतिपाद्य है, उद्देश्य है और संदेश है। अब बच्चों, इस पाठ में प्रश्न बनता है, बाँस के हरे भरे पेड़ और ठूंठ किस मानवीय भाव को प्रकट करते हैं? तो बाँस के जो हरे भरे पेड़ और ठूंठ हैं, हमारे मनोभावों को प्रकट करते हैं। हमारे विचार लचीले हों, परिस्थितियों के साथ वे समन्वय साधते चलें, पर हमारे आदर्श स्थिर होने चाहिए। हमारा आधार दृढ़ होना चाहिए, पर जीवन के पर दृष्टिकोण समन्वयवादी होना चाहिए। बच्चों, इस पाठ में जिस प्रकार के मानव स्वभाव का वर्णन किया गया है, उसी प्रकार के लोग समाज में दिखाई पड़ते हैं। उनका प्रभाव लोगों पर क्या पड़ता है, इस पर विचार व्यक्त करना है। तो वास्तव में इस पाठ में मनुष्य के स्वभाव की जो तुलना है, हरे भरे पेड़ और ठूंठ से की गई है। ठूंठ जड़ता और विनाश का प्रतीक है। ठूंठ किसका प्रतीक है? जड़ता का और विनाश का। जबकि हरे भरे पेड़ समन्वयवादी दृष्टिकोण को प्रदर्शित करते हैं। परिस्थितियों से समझौता कर मनुष्य अपनी जड़ों को स्थिर रखते हुए आगे बढ़ने का उपक्रम करना चाहिए। हमें अपने आसपास समाज में इसी तरह के लोग दिखाई देते हैं। मानव समाज विभिन्न आदर्शों को अपनाते हुए उत्तरोत्तर उन्नति की ओर अग्रसर होने का लक्ष्य प्राप्त करता है। हरे भरे पेड़ की तरह लचीले और परिस्थितियों के साथ समन्वयवादी दृष्टिकोण को अपनाते हुए लोग हमें इस बात की प्रेरणा देते हैं कि हमारे विचारों में दृढ़ता हो, जीवंतता हो और विषम परिस्थितियों में हम जड़ों के समान डटे रहें। व्यवहारिक जीवन की आवश्यकता भी यही है कि मनुष्य में लचीलापन हो, लेकिन जो व्यक्ति परिणाम को सोचे समझे बिना परंपरागत आदर्शों और सिद्धांतों पर अड़े रहते हैं, वास्तव में वे निरुपाय, निरर्थक जीवन जीने को विवश होते हैं। अब जो शीर्षक दिया है लेखक ने, एक था पेड़ और एक था ठूंठ, इसकी शीर्षक की सार्थकता क्या है? वास्तव में एक था पेड़ और एक था ठूंठ शीर्षक अपनी सार्थकता को स्पष्ट करता है, क्योंकि उन्होंने मनुष्य के स्वभाव की तुलना बाँस के हरे भरे पेड़ और ठूंठ से की है। दो, एक तो हरे भरे बाँस के पेड़ और दूसरे ठूंठ।
ठूंठ निर्जीव जड़ता और विनाश का प्रतीक है। जीवन में जो व्यक्ति बिना सोचे समझे परंपरागत आदर्शों और सिद्धांतों पर अड़े रहते हैं, उनका जीवन निरर्थक हो जाता है, बेकार हो जाता है। मनुष्य के विचार बांस के पेड़ के समान होना चाहिए, उनमें लचीलापन हो, परिस्थितियों के साथ समन्वय करने की क्षमता होनी चाहिए। हमारे निर्णयों में जीवंतता, दृढ़ता, विषम परिस्थितियों में जड़ों के समान डटे रहने की शक्ति होनी चाहिए, तभी जीवन पूर्णता को प्राप्त कर सकता है। इस प्रकार लेखक मनुष्य के विचारों की दृढ़ता व लचीलेपन की बात करते हुए जीवन व्यवहार की सत्यता सिद्ध करते हैं। बच्चों, आज की परिस्थिति के अनुसार एक आदर्श व्यक्ति के जीवन की क्या विशेषता होनी चाहिए, आपने इस पाठ को देखा और समझा। इससे बात छनकर हमारे सामने आ रही है कि आज की परिस्थितियों के अनुसार एक आदर्श व्यक्ति के जीवन की विशेषताएं होती हैं, जैसे व्यक्ति को शिक्षित होना चाहिए, नैतिक आदर्श मूल्यों का ज्ञान होना चाहिए, अच्छा प्रवक्ता होना चाहिए, सामाजिक विसंगतियों समस्याओं के विरोध में आवाज़ उठाने वाला होना चाहिए, समाज में सामंजस्य स्थापित करने वाला होना चाहिए, विचारों में स्पष्टता और गहराई होनी चाहिए, समन्वय करने वाला होना चाहिए, साहसी स्वस्थ होना चाहिए, चरित्रवान होना चाहिए, सत्य तथा सिद्धांतों के लिए लड़ने में दृढ़ता होनी चाहिए। इस तरह से आज की परिस्थितियों के अनुसार एक आदर्श व्यक्ति के जीवन की ये विशेषताएं बड़ी महत्वपूर्ण हैं। अब इस पाठ में कुछ पात्र आए हैं, तो आइए उन पर भी हम चर्चा करते हैं। जैसे स्टालिन, बच्चों जो स्टालिन है ये सोवियत संघ का नेता था, वह राष्ट्रीय तानाशाह था। रावण, रावण के बारे में आप खूब जानते हैं, शिव भक्त था, ज्ञानी था, विद्वान था, लेकिन अभिमानी और अड़ियल भी था। उसने सीता का हरण किया था। अच्छा, ये हिरण्यकश्यप कौन है? हिरण्यकश्यप को ईश्वर से वरदान मिला था कि उसे कोई मार नहीं सकता, वह अजर अमर रहेगा। उसने इसके पश्चात सारे समाज में यह कह रखा था कि ईश्वर के नाम के स्थान पर लोग उसका नाम लें और उसके नाम का जप करें। बच्चों, अभी हमने आपको स्टालिन, रावण और हिरण्यकश्यप के बारे में बताया। ये हिटलर कौन था, इसका भी उल्लेख लेखक ने अपनी, अपने निबंध में किया है। तो हिटलर अपने युग में वह अपने मत को ही सही मानता था। उसका पूरा नाम था अडोल्फ हिटलर।
और उसकी माता जो हैं क्लारा हिटलर थी। विवाह जो उसका हुआ था इवा ब्राउन और जन्म ले लिया था उसने ऑस्ट्रिया में। तो हिटलर प्रसिद्ध राजनेता एवं तानाशाह था। वह राष्ट्रीय समाजवादी जर्मन का नेता था। हिटलर वास्तव में नाजी पार्टी के नाम से जाना जाता है। वह जर्मनी के शासक रहे। वह सर्वाधिक घृणित और जिन्हें लाखों करोड़ों की मौत का दोषी माना जाता है, इसीलिए उसे तानाशाह के रूप में लोग जानते हैं। अब बच्चों, ये तानाशाही है क्या, जिसे अंग्रेजी में डिक्टेटर कहते हैं? वास्तव में ये लोग अपनी नीतियों नियम के अनुसार कार्य करते हैं। तानाशाही जहां सभी निर्णय शीर्ष नेता या तानाशाह द्वारा लिए जाते हैं। तानाशाह निरपेक्ष सत्ता या देश पर नियंत्रण रखती है। तानाशाही क्या है? तानाशाह की जीवन शैली कैसी होती है? बच्चों, तानाशाही को निरंकुशता भी कहते हैं। इसमें लोकमत के लिए कोई स्थान नहीं होता। इसका प्रयोग प्रायः ऐसी शासन व्यवस्था के लिए होता है बिना किसी वंशानुगत उद्गम के किसी राष्ट्र का एकमात्र शासन होने के साथ साथ समस्त राष्ट्रीय शक्तियों का धारक भी होता है। तानाशाह की जीवन शैली लोक सेवक की जीवन शैली से बिल्कुल भिन्न होती है, विपरीत होती है, एकांगी सोच से भरी होती है। तानाशाह का विवेक ही उसकी दृष्टि में सर्वथा पूर्ण व पर्याप्त होता है। उसकी आज्ञाओं का पालन ही एकमात्र विकल्प होता है। तानाशाह में ही संपूर्ण शक्ति, चाहे आर्थिक या वित्तीय हो, चाहे सैन्य या सामरिक हो, विदेश राजनीतिक हो, सभी प्रकार की जो शक्तियां हैं उस तानाशाह में समन्वित रहती हैं, समाविष्ट रहती हैं और वह एक छत्र सम्राट होता है। उसका स्वभाव निर्दयी, कठोर, दया रहित और मानवीयता से परे जीवन शैली के प्रभाव में होता है। इसी कारण से एक तानाशाह को उसके जीवन में एक पल के लिए भी सम्यक शांति का अभाव होता है। उसमें सम्यक शांति नहीं पाई जाती। वह अंदर से भयभीत किंतु बाह्य तौर पर निर्भयता या बनावटी जीवन जीने के लिए विवश होता है।